राजधानी जैपूर में आज उस वक्त हड़कंप मच गया जब विश्वकर्मा थाना इलाखे में स्थित एक फैक्टरी में अचानक आग लग गई मामले की सूचना के बाद विश्वकर्मा थाना पुलिस मौके पर पहुँची और दमकल की साहिता से आग पर काबू पाया हलांकि इस दोरान फैक्टरी में रखा समान जलकर खाक हो गया वनिमत ये रही कि आग में किसी तरह की कोई जनहानी यहां पर नहीं हुई वहीं आग का मुखे कारण शॉर्ट सरकिट बताया जा रहा है और फिलाल पुलिस मामले की जाच परताल में जुटे हुई है झाले कारण चाले कारे की बताया जाच है